आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ परसन है दी गई उत्तराकरतियों में से उस उत्तराकरति को चुनिए जिसमें परसनाकरति नहीं थै परसनाकरति हमें दी गई है यहां पर यह वाले इसके बाद हमें चार उत्तराकरतिया दी गई है तो उत्तराकरति नमबर वन दूसरी उत्तराकरति यह तीसरी उत्तराकरति है और ये चोथी उत्तराकरती है तो चार उत्तराकरतिया दी गई है और बताना है ये वाली आकरती कौन सी आकरती में बनी हुई है तो सबसे पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं कुछ इस तरह का भाग हमें दिया गया है एक सीधी लाइन है और अगर मैं M को अगर मैं 90 डिग्री दाएं गुमा देता हूँ तो कुछ इस तरह की आकरती मिलेगी हमें तो सबसे पहले एक सीधी लाइन है यहाँ पर एक सीधी लाइन कुछ इस तरह की दी गई है हमें तो सीधी लाइन यहाँ पर भी मिल जाती है, यहाँ पर भी मिल जाती है, यहाँ पर भी मिल जाती है, अब इस सीधी लाइन पर हमें बनाना है यहाँ पर M, अगर मैं यहाँ पर M बनाता हूँ, उस M को यहाँ पर चिपकाना है सीधी लाइन के साथ, तो अगर हम देखते हैं, यहां पर किस तरह हैगा चितर बनेगा यहां पर चितर बन जाएगा कुछ इस तरह हैगा कि सबसे पहले तो इसको उपर ले जाया जाएगा यहां से यहां तक फिर यहां से अगर मैं देखता हूं तो यह यहां जाएगा फिर यहां से अगर मैं इसको बना सकता हूं तो यह यह नहां पर बनेगा और फिर यहां से इसको मिला दिया जाएगा तो यह बन जाएगा इस तरह की आकरती यह आकरती हमें बनानी अब हम देखते हैं पहले उप्सन में तो पहले उप्सन में हमें यह आकर्थी यहीं पर मिल जाती है तो हम कह सकते हैं यहीं हमारा उत्तर दूसरे में इस तरह की कोई आकर्थी नहीं है तीसरे में देखते हैं अगर यह आकर्थी है तो यह सिर्फ आधे में है यह उत्तर नहीं हो सकता क्योंकि हमारी पा के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स कभर होसा आज जी डाउनलोड करें डाउटनेट आप या वाच्साप कीजिए अपने डाउट्स आच चार्सो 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 पर